नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है दिनेश कुमार और मेरे चैनल में आपका एक वर फिर से स्वागत है मेरा चैनल का नाम है लेब टेक्निशन एड़ा और यदि आप नए जो है सुरोता है या दरसक है तो आप मेरे चैनल को जो है आप सब्सक्राइब करें यदि आप लेब टेक् को सब्सक्राइब किआज करा जो है आपको जो है वीडियो में प्रॉबाइट कराता हूँ तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिंए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अरुनरे आपको आज बनना मेरे नए Chair name icon मेरे नय Fel से हैं सबके लिए जो है यह बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक है कॉलोरी मीटर तो मैं आपको जो है कॉलोरी मीटर के बारे में बता देता हूं क्या होता है है ना तो यह स्टेप बाइस टेफ हम सीखेंगे सबसे पहले इंट्रोडक्शन उसके बाद यूज पार्ट्स प्रिं हुआ है तो कलर और मीटर है ना तो कलर क्या होता है दोस्तों जो भी कलर सबस्टेंस होगा है ना तो उसको जो है हम मेजर्मेंट करेंगे तो उसको जो हम क्या बोलते हैं कॉलोरी मीटर तो कॉलोरी मीटर एक जो है क्या होता है कॉमनली जो है यह एनलाइटिकल टेक्निक्स ह होता है इसको हम यूज कँहां करते हैं not to show कौन सा क्वांटीटिटिटिटिव सब्सक्राइब संवीक नहीं करते हैं आपको जो है इंत्रोडक्शन मैंने बता दिया अब यूज इसको हम कहा कहा करते हैं थो यूज जैसे की बैसिकली जो है चीशने गूलुकोज हो गया फ्रोटिन हो गया ब्लरद यूरिया हो घया है थो जितने बाई कमिकल टेस्ट होते हैं ठीक है क्लिनिकल बाहर से जब आप देखोगे तो इस तरीके से जो एक कलोरिमेटर आपको दिखाई देगा इसमें एक light control है power switch है ठीक है उसके बाद ये web length control है तो web length control में filters लगे होते हैं अलग-अलग filters भी मैं आपको बता दूँगा तो filters जो है यहां से हम set करते हैं according to color solution का color कौन सा है उसके according हम filters जो है इसमें से सेट करते हैं यह आपका sample holder है दोस्तों इसमें जो है हम sample जो है किवेट रखते हैं उसके अंदर जो भी solution होगा जिसको भी measure करना है उसको जो हम इसमें रखते हैं उसके बाद यह जो है lamp लगा हुआ है उसके बाद यह important parts जो है इसमें है न तो यह हमारा absorbance scale या फिर आपको जो है output जो है यह देता है दो प्रकार के होते हैं यह analog होता है और एक digital होता है यह जो मैं सो कर रहा हूँ यह analog है ठीक है दोस्तों अब इसके अंदर की बात कर लेते है यह light source हमारे पास है ठीक है उसके बाद यह slit लगा हुआ है फिर उसके बाद जो है यह lens लगा हुआ है ठीक है उसके बाद जो है यह filter लगा हुआ है यह sequence में लगे हुए है उसके बाद जो है यह हमारे पास sample है या Q8 है उसके बाद यह photo cell convert करके आपको जो है क्या output जो है द पूरा वाला लाइट जो है इस्में से पास होगा पूरा मैं अच्छे से आपको हिंदी में समझा रहा हूं ताकि आपको समझ में आ जाये ठीक है सारे color के light जो है इसमें से pass होगा lens का काम होता है light को focus करना ठीक है उसके बाद यह filter लगा हुआ अब यदि मैंने यहाँ पर example दिया हुआ है यदि मेरे पास solution red color का रखा हुआ है तो red color के solution के लिए मैंने green filter यूच किया हुआ है ठीक है green filter यूच किया हुआ है ठीक light जब parse होगा आगे जो है हमारा q8 रखा हुआ है या sample इसमें रखा हुआ है solution colored solution photo cell पे जाएगा और उसके बाद जो है output देदेगा तो BS law क्या बोलता है BS law यह बोलता है इंगलिस में आपको बता दूँ पहले फिर हिंदी में बताता हूँ according to BS law when monochromatic light pass through the colored solution जब monochromatic light color solution के द्वारा पास होगा तो amount of light मतलब ये light की जो मातरा होती है प्रकास की मातरा जो होती है है ना क्या हो जाएगा decrease हो जाएगा या कम हो जाएगा क्यों हो जाएगा increase in the concentration of the colored substance ठीक है ये colored substance जो है क्या हो जाएगा increase होगा तो यह amount of light जो है क्या हो जाएगा कम हो जाएगा है ना इस पस्ट है समझने के लिए कैसे यह जो color solution है या इसमें color है यदि इसमें कोई color नहीं होता तो light source जो है जितना light इधर से जा रहा है उतना ही light आपको इधर बराबर मिल जाएगा लेकिन color solution हमने सबस्टेंस इसी को हमें मेजर करना है ठीक है उसके बाद यह तो हो गया हमारा beer slow ठीक है color solution अब lamber slow क्या बोलता है वही चीज है थोड़ा सा अंतर क्या है इसमें lamber slow यह बोलता है amount of light जो है decrease होगा क्यों होगा decrease in the thickness of the colored solution या path of light यह जो हमने use किया है ठीक है तो यहां से यहां तक जो यह सफर है इसका ठीक है यह light का यहां से यहां तक और इसकी thickness ठीक है इसके कारण जो है amount of light क्या हो जाएगा decrease हो जाएगा ठीक है तो simple सा है lamber slow भी simple है beard slow भी simple है ठीक है एक बार और आप repeat करके सुन ले ना ताकि आपको समझ में आ जाए मैं हिंदी में भी बता दिया इंगलिस में भी आपको बता दिया ताकि अच्छे से आपको समझ में आ जाए ठीक है दोस्तों यह जो है हमारा क्या हो गया principle ठीक है तो दो लो पे यह काम करता है उसके ब होती है ठीक है वाइलेट कलर के फिल्टर का ठीक अगर ग्रीन सॉल्यूशन है तो ब्लू कलर यूज करोगे आप रेट कलर का सॉल्यूशन है तो ग्रीन कलर का फिल्टर यूज करोगे ब्लू कलर का है तो यल्लो कलर का ग्रीन ब्लू है तो औरेंज ग्रीन है तो रेड इस तरी सेट कर देते हैं ईसके बाद मसीन को क्या करते हैं और उसमें से कलर करना है तो दोस्तो मैन जो हमारा परपस क्या है यह हमारे पास सेंपल रख़ा हुआ है कलर सोलीशन घिंख गैट तो इसी चीच एंप क्या करना है measure करना है ठीक है तो यह color solution जो आप दिख रहा होगा जैसे कि मैंने red color का example आपको बताया था ठीक है तो यह हमें output जो है हमें दे देगा और दो लोग पे काम करता है बहुत important है वो आप याद कर लिजिएगा exam में भी पूछता है बहुत important वाइवाब में भी आपका आएगा ठीक है तो तो दोस्तों यह मेरा वीडियो आपको कैसे लगा colorimeter का कोई सवाल है तो आप comment box पे comment कीजिए अच्छा लगा वीडियो तो आप like कीजिए ठीक है और मेरे च topics को अच्छे तरीके से समझ सकते हैं धन्यवाद